हाय एवरीवन, आज शुरू करने जा रहे हैं ICSE के ML Aggarwal का Banking का क्वेश्चन नंबर फोर्थ। अब देखिए इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है, पहले क्वेश्चन को पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन को सॉल्व करने से पहले क्वेश्चन को बहुत अच्छी तरीके से पढ़ लीजिए। अगर आप क्वेश्चन जब तक का नहीं समझेंगे तब तक का आप सॉल्यूशन करने में फंस सकते हैं। तो प्लीज़ एक बार क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़िए, आपके पास क्या क्या चीज़ें कह रहा है। देखिए कह रहा है David open a recurring deposit account in a bank rupees three hundred, यानी कि वो हर जो रेकरिंग डिपॉजिट अकाउंट खोल रहा है, आरडी खोल रहा है, वो खोल रहा है थ्री हंड्रेड रुपीज़ है। रेकरिंग डिपॉजिट मैंने आपको पहले ही बता दिया कि हर महीने जिसमें आप कुछ ना कुछ हर महीने में एक फिक्स अमाउंट पैसा जमा करते जाते हैं। और वो ऐसा कब तक कर रहा है, वो कर रहा है टू ईयर्स तक कर रहा है। अगर किसी को इस वीडियो में आ, समझ में नहीं आ रहा हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाके मैंने link दिया हुआ है Banking का, वो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, सेकंड और थर्ड देख सकता है, वहाँ पे आपको इस क्वेश्चन के सॉल्यूशन, उस क्वेश्चन के सॉल्यूशन मिल जाएंगे। तो यहाँ पे टू इयर्स दिया हुआ है और ये कह रहा है as he receive rupees seven thousand seven hundred twenty five at the time of maturity. अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान से पढ़िए, ये कह रहा है at the time of maturity, यानी कि पैसा पूरा मैच्योर हो चुका है, यानी कि पैसा आपको मैच्योर होके मिला है, इस पैसे में इंटरेस्ट भी इंक्लूड है, ये ध्यान रख लीजिए। पिछले वाले क्वेश्चन में जब प्रीवियस वन वीडियो में देखिएगा उसमें कह रहा है एज अ इंटरेस्ट, लेकिन यहाँ पे क्या बोल रहा है एज अ मैच्योरिटी। मैच्योरिटी का मतलब है कि इसमें इंटरेस्ट भी इंक्लूड है, यानी कि टोटल इतना पैसा अगर आप थ्री हंड्रेड रुपीज़ के आरडी बैंक में खोलेंगे दो साल के लिए, यानी कि ट्वेंटी फोर मंथ के लिए, तो ट्वेंटी फोर मंथ के बाद आपको इतना पैसा बैंक देगा। इस पैसे को मैच्योरिटी बोला है उसने, यही पैसा जो बैंक से आपको मिल रहा है तो विद इंटरेस्ट लगा के ये मैच्योर्ड पैसा है। तो आपको क्या निकालना है, इसमें रेट निकालना है। ये क्वेश्चन ICSE 2018 में आया है बोर्ड एग्जाम में। तो देख लेते हैं फिर हम इसका सॉल्यूशन चलिए कैसे निकालेंगे। तो आपको क्या क्या दिया है पहले देख लीजिए। यहाँ पे आपको दिया है डिपॉजिट पर मंथ, ठीक है, डिपॉजिट पर मंथ दिया हुआ है rupees three hundred. Matured value, maturity यहाँ पे मैच्योरिटी दी है, ये दिया है सेवन सेवन टू फाइव। टाइम आपको दिया है टू ईयर्स। तो आप इसको क्या कर दीजिए, मंथ में कन्वर्ट कर दीजिए। तो वन ईयर में कितने मंथ होते हैं, ट्वेल्व होते हैं, तो आप इसको सीधे सीधे ट्वेल्व से मल्टीप्लाई कर दीजिए, टू इंटू ट्वेल्व, तो ये आ गया आपके पास ट्वेंटी फोर मंथ, ठीक है। तो ये वैल्यू आपके पास हो गई पी की, ये पी की वैल्यू है। ये मैच्योरिटी है, मैच्योरिटी का जिसको मैं एम वी से डिनोट करूंगा, ठीक है, मैच्योर्ड वैल्यू, ठीक हो गया। टाइम, टाइम को मैं एन से डिनोट कर लेता हूँ यहाँ पे, फॉर्मूले के अकॉर्डिंग चलूंगा अभी। देखिएगा रेट मुझे मालूम नहीं है तो मैं यहाँ पे आर परसेंट आर ही मान लेता हूँ एक मिनट के लिए। आप एक्स मानिए, ए मानिए, बी मानिए, आपकी मर्जी है, मैं आर ले ले रहा हूँ। तो फॉर्मूला अप्लाई करता हूँ, I equals to P N N plus one upon two into twelve into R upon hundred, यही तो फॉर्मूला है। लेकिन अभी मैं इस फॉर्मूले को भी लगा सकता हूँ लगाने में, लेकिन पहले मैं इंटरेस्ट निकाल लेता हूँ। इंटरेस्ट निकालने के लिए मैं कौन सा फॉर्मूला लगाऊंगा, देखिए इसका सेकंड वाला, matured value equals to P into N plus I.
ठीक है, मैं पहले इंटरेस्ट फाइंड आउट कर लेता हूँ कि मुझे इंटरेस्ट कितना मिला। तो मैच्योर्ड वैल्यू कितनी है, ये देखिए मैच्योर्ड वैल्यू ये रही seven seven two five rupees seven seven two five है। प्रिंसिपल मेरे पास हर मंथ मैं कितना जमा कर रहा हूँ, deposit per month three hundred rupees जमा कर रहा हूँ, ये रहा। कितने मंथ तक जमा कर रहा हूँ, टू ईयर्स नहीं रखूँगा, ट्वेंटी फोर मंथ रखूँगा। कितने मंथ रखूँगा, ट्वेंटी फोर मंथ रखूँगा यहाँ पे। ठीक है, तो आप इसको क्या करिए, इंटू ट्वेंटी फोर प्लस आई की वैल्यू आपको मालूम नहीं है, तो अगर आप इससे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा ट्वेंटी फोर थ्री ज़ा seventy two, seventy two hundred plus I, तो इक्वल्स टू ये आपके पास कितना है, rupees seven seven two five. ठीक है, अब इसको इधर ट्रांसफ़र कर लीजिए तो आई इक्वल्स टू आपके पास आ जाएगा seven seven two five minus seven two double zero, तो इंटरेस्ट आ गया आपके पास रुपीज़, रुपीज़ फाइव ट्वेंटी फाइव। ठीक है, ये आपके पास इंटरेस्ट आ गया। अब आपको इसकी वैल्यू किस वैल्यू इक्वेशन में रखनी है, इस इक्वेशन में रख देनी है, क्योंकि इंटरेस्ट की वैल्यू आप निकाल चुके हैं, प्रिंसिपल आपको मालूम है, टाइम आपको मालूम है ट्वेंटी फोर मंथ है। ठीक है, इंटरेस्ट आपने निकाल दिया, ये डिपॉजिट पर मंथ आपको मालूम है कितना है, थ्री हंड्रेड रुपीज़ है, और टाइम आपको मालूम है ट्वेंटी फोर मंथ है। तो रखते हैं, फिर इसकी वैल्यू क्या निकालेंगे, इंटरेस्ट की वैल्यू निकाल देंगे। तो चलिए रखिए फिर आई इक्वल्स टू आई कितना है आपके पास है five twenty five equals to P, P कितना था three hundred rupees per month into N, N कितना था twelve, sorry twenty four, sorry twenty four, twenty four plus one upon two into twelve into R upon hundred, R upon hundred, R आपको फाइंड आउट करना है, ये रहा आर अपॉन हंड्रेड। ठीक है, ये ज़ीरो से आप ज़ीरो कैंसिल कर लीजिए। ठीक है, और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, ठीक है, ये आपने कैंसिल करा तो आपके पास आया five two five equals to twenty four into twenty five upon two into four into R. ठीक है, ये हो गया आपके पास फोर सिक्स ज़ा और ये कैंसिल हो गया टू थ्री ज़ा, तो अब आपके पास बचा five two five equals to three into twenty five into R. तो अब आर की वैल्यू आप निकाल लीजिए यहाँ से, ये आ गया आपके पास five two five equals to twenty five three ज़ा seventy five, seventy five into R. तो आर की वैल्यू आपने निकालनी है तो इस सेवेंटी फाइव को इसके नीचे ट्रांसफ़र कर दीजिए, तो ये आ जाएगा five twenty five divided by seventy five. तो यहाँ पे रेट परसेंट ये कैंसिल हो जाएगा इससे सेवन टाइम, तो ये आपके पास रेट परसेंट आ गया सेवन परसेंट। ठीक है, मैं फिर से बता दे रहा हूँ, यहाँ पे क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ लीजिएगा कि ये मैच्योरिटी दी हुई है या इंटरेस्ट दिया हुआ है। अगर मैच्योरिटी दी है तो पहले आप इंटरेस्ट फाइंड आउट कर लीजिए, इंटरेस्ट फाइंड आउट करने के बाद उसमें से जितना मैच्योर्ड वैल्यू है उसमें से प्रिंसिपल को माइनस कर दीजिए, जो पैसा आपने डिपॉजिट किया है तो इंटरेस्ट लग, निकल आएगा, फिर इक्वेशन में वैल्यू पुटअप कर दीजिए, तो ये आपके पास सॉल्यूशन है। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो please like and subscribe my channel. Thank you.